हेलो दोस्तों, तो आज का टॉपिक एक सीरियस टॉपिक है। एक ख़तरनाक विषय पे हम आज बात करेंगे जिसका नाम है depression. जी हाँ, depression एक ऐसी चीज़ है जो ना ही सिर्फ इंसान बल्कि जानवर को भी अफेक्ट करता है। depression हर एक को अफेक्ट करता है। हम में से ऐसे बहुत लोग हैं जो सोचते हैं कि उन्हें depression नहीं होती है, पर depression इस दुनिया में हर किसी को होता है। बहुत लोग ये नहीं जानते कि जानवर भी depression से गुजरते हैं। कई लोग जिनके पास जानवर होते हैं, घर में पेट्स होते हैं, उन्हें अच्छे से पता होगा कि कुछ ऐसे दिन होते हैं जहाँ आपके जानवर, आपके पेट्स बहुत उदास हो जाते हैं, उन्हें अपने फेवरेट एक्टिविटीज़ नहीं करना अच्छा लगता है, उन्हें अपनी फेवरेट फूड भी खाने का मन नहीं होता है, कोई भी नॉर्मल रेगुलर प्लेफुल एक्टिविटीज़ नहीं करते हैं, चुपचाप उदास रहते हैं, सोए रहते हैं। तो ये कुछ चंद सिम्टम्स है depression के जो जानवरों में भी होता है। और आपको ख़ास ख्याल रखना है आपके पेट्स का, अगर वो इस दौर से गुज़र रहे हैं तो उनका अच्छे से ख्याल रखिए, मन बहलाइए, प्यार कीजिए ताकि वो स्ट्रेस से बाहर आ जाए, क्योंकि इस depression का मेन कारण होता है स्ट्रेस। तो उन्हें ऐसे माहौल में मत रखा कीजिए जहाँ उनको स्ट्रेस होता है। अक्सर ये देखा जाता है कि कोई नया पेट अगर घर में आता है या घर का कोई सदस्य अगर घर से बाहर जा रहा है, बहुत दिन से घर में नहीं है, या कोई बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन अगर आपने अपने पेट के ऊपर लिया है, कोई पनिशमेंट किया है जो उसको बहुत मानसिक तौर पे डिप्रेस कर दिया है, तो ये सब चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा आपको ताकि आपका पेट स्ट्रेस में ना आए। और ये हो गया जानवरों को depression, बट सबसे ज़्यादा सीरियस मामला होता है इंसानों के depression. तो आज का मेन टॉपिक होगा इंसान कैसे depression से गुज़रता है, क्या-क्या हम कर सकते हैं उसको हैंडल करने के लिए, depression फाइट करने के लिए, इन सब टॉपिक्स पे आज हम बात करेंगे। एक चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि depression हर इंसान को हो सकता है। हम में से बहुत लोग डिनाइल में जीते हैं, बहुत लोग ये एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं कि उन्हें depression है, क्योंकि उन्हें लगता है depression मतलब पागलपंती। एक चीज़ सबसे पहले मैं क्लियर करना चाहूँगी कि depression पागलपंती नहीं है, depression मानसिक रोग नहीं है, depression सिर्फ एक मानसिक स्थिति है। मानसिक स्थिति मतलब mental स्टेटस। एक इंसान का जैसे शरीर है वैसे ही उसका माइंड, उसका दिमाग, उसका सोच ये भी है उतना ही ज़्यादा। तो अगर हम सेहत पे तवज्जो दें तो सेहत हम क्यों सोचते हैं कि सिर्फ फिज़िकल सेहत?
सेहत मतलब health, physical health as well as mental health दोनों के बारे में ही हमें सोचना चाहिए। तो सिर्फ फिज़िकल प्रॉब्लम्स के लिए हम इलाज कराएँ और mental प्रॉब्लम्स को हम इग्नोर कर दें, ये अच्छी चीज़ नहीं होती है। हम में से अधिकतर लोग ये समझते हैं कि अगर हम अपसेट हैं, ये छुपाने वाली बात है या इसे इग्नोर करना ज़रूरी है या इस पे ज़्यादा तवज्जो नहीं देना चाहिए, ये गलत है। Depression सीरियस इशू है जिसे बढ़ने देना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। अगर आप इसे इग्नोर करते रहेंगे तो ये हद से ज़्यादा बढ़ जाएंगे और फिर एक सीरियस बात हो जाएगी। जैसे ही आपको महसूस हो कि आप थोड़ा सा भी इमोशनली अपसेट हो रहे हैं या अनस्टेबल हो रहे हैं, तो इस पे फोकस कीजिए, ना कि इसे इग्नोर। जितना आप इस पे फोकस करेंगे, आप समझ पाएंगे कि क्या चीज़ आपको अपसेट कर रही है और किस तरह से आप इस चीज़ से बच सकेंगे। Depression does not see age. तो ये सोचना गलत होगा कि depression सिर्फ एडल्ट्स को होते हैं या जो लोग बहुत ज़्यादा वर्क करते हैं उन्हें होते हैं, वर्क स्ट्रेस रिलेटेड। ये गलत बात होती है क्योंकि depression कोई एज नहीं देखता है। जो छोटे बच्चे होते हैं उन्हें भी depression होती है। जो टीनेजर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं depression के लिए। ऐसे हम अधिकतर लोगों को देखते हैं जो टीनेज में पहले पहले प्यार में पड़ते हैं और रिलेशनशिप्स के प्रॉब्लम्स की वजह से depression में आ जाते हैं। फिर कई तो सुसाइडल अटेम्प्ट्स भी करते हैं। फिर स्पेशली एडोलेसेंस एज में अगर पढ़ाई को लेके या करियर रिलेटेड चॉइसेस को लेके कोई मसले होते हैं तो बहुत सारे एडोलेसेंट जो चिल्ड्रन होते हैं, जो कि टीनेज चिल्ड्रन होते हैं, वो अपने स्ट्रेस को हैंडल नहीं कर पाते हैं और उनका depression इतना ख़तरनाक हो जाता है कि वो लोग भी सुसाइडल अटेम्प्ट्स करते हैं। और फिर हम बात करते हैं अडल्ट्स की, जो लोग वर्क स्ट्रेस हैंडल नहीं कर पाते हैं या फिर पीयर प्रेशर हैंडल नहीं कर पाते हैं। फ्रेंड्स के माहौल में ऐसे कंपटीशन होते हैं जो वो हैंडल नहीं कर पाते हैं और स्ट्रेस में आते हैं, depression होता है। या फिर मैरिटल लाइफ के प्रॉब्लम्स को लेके depression होना, अफेयर्स, रिलेशनशिप्स, ये सब के वजह से depression होना, ये कुछ बहुत सारे कॉमन चीज़ें हैं depression के कारण। Plus you should also realize that old people also suffer from depression. जैसे कि जो बहुत ज़्यादा एजड लोग हो जाते हैं, उन्हें अपने लाइफ को लेके इतना ज़्यादा डिससेटिस्फाइड होते हैं या लाइफ के बारे में आगे क्या होगा टेंशन लेके depression होता है। ये सब चीज़ें हमको रियलाइज़ करना पड़ेगा कि depression किसी भी एज में किसी भी इंसान को हो सकती है। तो सबसे एक एक करके हम बात करेंगे इन कैटेगरीज में से। जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी depression किस तरह की होती है और जो टीनेज एडोलेसेंस एज के चिल्ड्रन होते हैं उनके कैसे depression होते हैं, पहले उस बारे में बात करते हैं और फिर आते हैं अडल्ट्स के depression के बारे में बात करने। तो जो यंगस्टर्स होते हैं, स्कूल के प्रेशर या पीयर प्रेशर, ये सब चीज़ें होते हैं उनके depression के कारण। पीयर प्रेशर मतलब फ्रेंड्स सर्कल में उनके फ्रेंड्स अगर एक तरीके की ज़िंदगी जी रहे हैं या किसी क्षेत्र में अच्छे कर रहे हैं, जैसे पढ़ाई में अच्छे कर रहे हैं और वो खुद अच्छे नहीं कर पा रहे हैं, वो लगातार पढ़ाई में फेल हो रहे हैं या अच्छे नंबर नहीं ला पा रहे हैं, ये सब का टेंशन, ये एक स्ट्रेस का रीज़न हो सकता है। या फिर बहुत सारे आजकल के बच्चों में ये देख, देखा जाता है कि कुछ ऐसी चीज़ें जो उनके पास नहीं है पर उनके दोस्तों के पास है, उस बात को लेके वो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं। जैसे कुछ माँ बाप शायद कई चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते जो उनके बच्चों के फ्रेंड्स के पास है, तो उन बच्चों को ऐसा लगने लगता है कि दोस्तों के सामने उनका इम्प्रेशन ख़राब हो रहा है, इज़्ज़त डाउन हो रहा है, ये सब के वजह से भी वो लोग depression में आ जाते हैं। ऐसे कई हम वाक़या सुनते हैं, न्यूज़पेपर्स में पढ़ते हैं कि बच्चे डिमांड करते हैं कुछ चीज़ें जो उनके पेरेंट्स शायद अफोर्ड ना कर पाए और वो चीज़ें उन्हें ना मिलने से वो सुसाइड भी करते हैं या कोशिश करते हैं सुसाइड के। जैसे एक हम लोग ऐसे न्यूज़ के बारे में सुने थे, काफ़ी चर्चे में आया था ये न्यूज़ कि एक बच्चे ने मोबाइल मांगा था और उनके वालिदैन उनको मोबाइल नहीं दे पाए थे, उनका उतना आर्थिक स्थिति नहीं था, तो बच्चे ने सुसाइड कर दिया। या फिर बाइक की डिमांड किया, बाइक नहीं मिला तो घर छोड़ के चला गया। तो ये सारे बहुत सारी चीज़ें हम लोग सुनते आते हैं, अक्सर होता है। ये सब चीज़ों को हम पीयर प्रेशर कहते हैं, क्योंकि ये क्या होता है कि ये बच्चे आसपास के फ्रेंड सर्कल में जब देखते हैं कि दूसरों को ये सब चीज़ें मिल रहे हैं और उन्हें नहीं मिल रहा है, तो उन्हें लगता है कि वो एक्सेप्टेड नहीं होंगे अपने फ्रेंड्स के माहौल में और उनके फ्रेंड्स उन्हें नीचा समझेंगे, छोटा समझेंगे और ये सब चीज़ें उनके लिए इतना ज़्यादा मायने रखता है दैट वो ये सूद बूद खो चुके होते हैं, समझना नहीं चाहते हैं कि लाइफ इससे कई गुना ज़्यादा बड़ी है और ये सब छोटे छोटे चीज़ों के लिए लाइफ हम हम इस तरह सुसाइड नहीं कर सकते या घर छोड़ के नहीं जा सकते, ये ये सब चीज़ें। बिकॉज़ वो छोटे हैं, उनका इतना ज़्यादा सोचने का क्षमता नहीं होता है, मैच्योरिटी नहीं होती है। तो as parents it's very important, as guardians, as teachers, या फिर आप अगर बड़े भाई हैं, बड़े बहन हैं, तो भी आपको ख्याल रखना चाहिए कि आपके घर के जो ऐसे बच्चे हैं उनके साथ आप बात करें, देखें कि अगर वो ऐसे किसी दौर से गुज़र रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि फ्रेंड्स के साथ वो कम्पीट नहीं कर पा रहे हैं किसी भी क्षेत्र में, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे वो किसी भी और चीज़ के बारे में हो, अगर वो कंपटीशन को हैंडल नहीं कर पा रहे हैं तो उनसे बात कीजिए, उन्हें समझाइए कि हर बच्चा अलग होता है, हर किसी का लाइफस्टाइल अलग होता है, इसलिए ज़रूरी नहीं है कि जो दूसरे के पास है वो उसके पास भी हो, पर उसके पास जितना है उसे उस चीज़ से मुतासिर होना चाहिए, खुश खुश रहना चाहिए। और ये सब बेफजूल के खर्चे होते हैं, कैसे वैल्यू फॉर मनी क्या होता है, ये सब सिखाइए। जो आपके छोटे हैं, आपसे कम उम्र के हैं, उनके साथ इस तरह के विषय पे डिस्कस कीजिए, उन्हें ये सब चीज़ें सिखाइए ताकि वो इन सारे चीज़ों के वजह से depression में ना जाए। अब आते हैं depression जो अडल्ट्स में होते हैं। अक्सर हम देखते हैं कि रिश्तों के वजह से लोग depression में आ जाते हैं। वर्क प्रेशर, ऑफिस की टेंशन, ये सब भी बहुत सारे depression के कारण होते हैं। कुछ लोग ऑफिस का प्रेशर हैंडल नहीं कर पाते हैं, उन्हें लगता है उन्हें बेहतर नौकरी नहीं मिलेगी, इसलिए वो अपने प्रेजेंट जॉब को छोड़ नहीं सकते। पर जॉब का जो माहौल है वहाँ पे ऑफिस पॉलिटिक्स या किसी भी और कारण वो depression में चले जाते हैं। तो उन्हें ऐसे लोगों को therapy के थ्रू हम ठीक कर सकते हैं। उन्हें काउंसलर्स के पास जाना चाहिए, डिस्कस करना चाहिए कि उनके क्या-क्या और ऑप्शंस हैं। काउंसलर मतलब करियर councelling या फिर जो साइकोलॉजिस्ट्स होते हैं, हम उनके बारे में बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे एक बात मैं कहना चाहूँगी कि साइकियाट्रिस्ट अलग होता है और साइकोलॉजिस्ट अलग होती है, ये दोनों अलग चीज़ें हैं। साइकियाट्रिस्ट मतलब एक Doctor जो मेडिसिन्स के थ्रू आपका इलाज करता है, और साइकोलॉजिस्ट मतलब एक काउंसलर जिससे आप बात करेंगे और बातों के थ्रू आपका समस्या वो सुनेंगे और आपको सॉल्यूशन देने की कोशिश करेंगे। psychiatry में जैसे कि मेडिसिन्स वाली बात होती है, साइकोलॉजिस्ट मेडिसिन्स प्रिस्क्राइब नहीं करते, ये दोनों अलग चीज़ होती है। सो, हम पागल हैं, हम पागलों के Doctor के पास नहीं जाएंगे, ये सब बातें कहना गलत होता है, क्योंकि साइकोलॉजिस्ट्स या फिर जो काउंसलर्स होते हैं वो नॉर्मल इंसान को बस सही राह दिखाते हैं। जो नॉर्मल इंसान शायद नहीं समझ पा रहे हैं कि उन्हें आ, किस दिशा जाना चाहिए, क्या चीज़ें करनी चाहिए, किस तरह हैंडल करना चाहिए कोई सिचुएशन, वो लोग साइकोलॉजिस्ट के पास जाने से उन्हें बहुत ज़्यादा सोल्यूशन मिल सकता है अपने प्रॉब्लम्स का, या सही राह वो देख सकते हैं जो जिस तरह से वो ज़िंदगी को देख रहे हैं। साइकोलॉजिस्ट या काउंसलर्स उन्हें हेल्प कर सकते हैं दूसरे तरीके से देखने के लिए। तो ये कोई पागलपंती वाली चीज़ नहीं है और इसमें शर्म की कोई बात नहीं है। अगर आप फेस कर रहे हैं कोई ऐसा सिचुएशन जो आप हैंडल नहीं कर पा रहे खुद से, तो आप बेशक किसी साइकोलॉजिस्ट या काउंसलर के पास जाइए ताकि वो आपका मदद करे। और बिल्कुल ये मत सोचिए कि ये शर्मनाक चीज़ है या छुपाने वाली बात है, क्योंकि ये बहुत नेचुरल है। ये सिर्फ एक गाइडेंस लेने की तरीका होता है। और दूसरी चीज़ ये है कि करियर काउंसलर मतलब वो आपको दिखा सकते हैं कि आप जिस क्वालिफिकेशन के हैं या आप जिस तरीके का काम करते हैं उसमें आपको कोई और ऑप्शन है कि नहीं, ताकि आप अगर जिस कंपनी में आप हैं वहाँ पे आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप उसे चेंज करके क्या कुछ और कर सकते हैं, इस बारे में भी आप डिस्कस कर सकते हैं, ताकि आप जो लोग वर्क प्रेशर में स्ट्रेस ले रहे हैं, वर्क रिलेटेड स्ट्रेस या depression के थ्रू जा रहे हैं, उन्हें मदद मिल सके। और अब बात करते हैं कि जो पर्सनल लाइफ में रिलेशनशिप्स वगैरह के बारे में टेंशन लेके depression में आते हैं, उन लोगों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। मैक्सिमम अडल्ट्स में depression का रीज़न होता है रिलेशनशिप्स। या तो उनकी शादी नहीं हुई है और शादी करने का जो स्ट्रेस है उस बात को लेके वो लोग depression में रहते हैं। ये सोचते हैं कि वो अकेले पड़ गए हैं ज़िंदगी में, उनका कोई जीवन साथी नहीं है या आगे जाके उनकी ज़िंदगी कैसे चलने वाली है, अकेले गुजरना पड़ेगा कि नहीं, ये सब के बारे में सोच के वो डिप्रेस हो, होते हैं। या फिर वो लोग जिनकी शादी हो चुकी होती है और वो लोग अपने मैरिटल लाइफ में खुश नहीं हैं, इस बात के वजह से भी depression में आते हैं लोग। तो चाहे इनमें से जो भी कारण है, एक चीज़ समझना ज़रूरी है कि आपको सेल्फ वर्थ पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। सेल्फ वर्थ मतलब आप अगर खुद को तवज्जो देने लग जाए तो ये सारे मसलों का हल हो जाएगा। आपको ये सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा परेशान नहीं करेंगे। आपको ये समझना पड़ेगा कि खुद को इज़्ज़त ज़्यादा देना ज़रूरी है दूसरों को इज़्ज़त देने से पहले। आप बेशक अपने बाकी माहौल में जितने भी लोग हैं उनके साथ इज़्ज़त से पेश आए, सही से पेश आए, पर सबसे ज़्यादा अहम बात आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि आपकी खुद की इज़्ज़त कहाँ पे है।
आप अपना खुद का वैल्यू कीजिए, खुद को क्या पसंद है वो सोचिए, ना कि दूसरों को खुश करने की ज़रूरत। आप बेशक लोगों के साथ मिलजुल के रहिए, किसी और के समस्या का आ, कारण मत बनिए। ऐसे कुछ मत कीजिए कि स्वार्थी होके सिर्फ अपनी खुशियों के बारे में सोच रहे हैं और दूसरों को परेशानी में डाल रहे हैं, वो नहीं कीजिए। लेकिन बेसिक नीड्स जो खुद के होते हैं उन पे ध्यान दीजिए। आप हमेशा अपनी ज़िंदगी इस तरह से मत जिए कि आपका जो बाकी के लोग हैं जिनके साथ आप रह रहे हैं, चाहे वो घर वाले हैं, चाहे वो आप अगर शादीशुदा है तो आपके पार्टनर है, वो इंसान क्या फ़ील करेगा या उनके घर वाले क्या फ़ील करेंगे, ये सब ज़्यादा सोचना बंद कीजिए। पहले ये देखिए कि आप किस चीज़ में कंफर्टेबल हैं। अगर दूसरे को खुश करने के चक्कर में आप खुद नाखुश रह रहे हैं तो आपकी depression कभी नहीं जाएगी। आप चाहे लाख कोशिश कर ले, आप सबको खुश कभी भी नहीं कर सकते हैं। कोई ना कोई ऐसा ज़रूर होगा जो आपसे नाखुश रहेगा। इसलिए हर किसी को खुश करना छोड़ दीजिए। पहले ये देखिए कि आप अपने सिचुएशन में कंफर्टेबल है कि नहीं। जो भी सिचुएशन में आप हैं उसमें आप खुद को किस तरह से कंफर्टेबल कर सकते हैं उस पर फोकस कीजिए। जैसे जिस वक्त जिस दिन आप खुद में सेटिस्फाइड होंगे, चाहे खुद के लुक्स के बारे में हो या चाहे आप जो काम कर रहे हैं उस काम में सेटिस्फैक्शन के बारे में हो, चाहे जिस भी तरीके से हो, खुद अगर आप अपने लाइफ के साथ सेटिस्फाइड होंगे तो आपको depression नहीं होगी। पर अगर आप फोकस करते रहेंगे दूसरे को खुश करने के बारे में कि आपका पार्टनर क्या सोचता है, उसके मुताबिक जीना, उसे खुश करना, उसे क्या अच्छा लगता है ना अच्छा लगता है, सिर्फ वही ख्याल रखना और ख़ुद के सारे इच्छाओं को मारते जाना, खुद के सारे खुशियों को मारते जाना, तो आप कभी भी खुश नहीं रह पाएंगे। अगर आप खुद खुश नहीं हैं तो आप दूसरे को कभी खुश नहीं रख पाएंगे। तो स्वार्थी मत होइए, लेकिन सबके साथ मिलजुल ले मिलजुल के रहने के साथ साथ खुद किस चीज़ में कंफर्टेबल है उस पर ध्यान दीजिए। अगर कोई आपसे ऐसा कुछ करवाना चाह रहा है जिसमें आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप खुल के बात कीजिए। आप दूसरे इंसान को समझाइए कि आपकी क्या प्रॉब्लम हो रही है उस सिचुएशन में और आप क्यों अनकंफर्टेबल हैं। बात करना सबसे ज़्यादा इजी वे होता है depression को फाइट करना। आपके जो भी प्रॉब्लम्स है आप उसके बारे में बात कीजिए, किसी से भी हो बात कीजिए। जैसे ही आप बात करेंगे दिल हल्का होगा, मन हल्का होगा, but at the same time दूसरे इंसान से आपको कोई ना कोई सोल्यूशन मिलेगा। आप दूसरे इंसान से डिस्कस कीजिए कि आप जिस सिचुएशन से गुजर रहे हैं उसका क्या सॉल्यूशंस हो सकता है, क्योंकि कई बार हम खुद समझ नहीं पाते हैं पर कोई और अगर ये प्रॉब्लम सुनता है तो वो इंसान हमको सोल्यूशन दे सकता है। तो डिस्कस करना बहुत इम्पोर्टेंट होता है।
बहुत लोग अपने प्रॉब्लम्स खुद के अंदर छुपा के रखते हैं। जो लोग इंट्रोवर्ट होते हैं वो लोगों से उतना ज़्यादा खुल खुल के बातें नहीं कर पाते हैं, शेयर नहीं कर पाते हैं, तो वही लोग ज़्यादा depression में रहते हैं क्योंकि उन्हें नहीं समझ में आता है कि वो लोगों से किस तरह शेयर करें अपनी प्रॉब्लम और अपने ही अंदर घुटते मरते हैं अपने प्रॉब्लम्स को लेके। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप इस चीज़ को समझें कि खुद घुट घुट के जीना कोई सोल्यूशन नहीं लाएगा। आपको बात शेयर करनी पड़ेगी ताकि आप दूसरे के सहारे से कोई सोल्यूशन ढूंढ पाए। अकेले भी ज़िंदगी अच्छे से जिया जा सकता है, ये बात पे आपको बहुत ज़्यादा फोकस करनी चाहिए। हमेशा ये मत सोचिए कि कोई और आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ लाएगा। कोई और हो ना हो, आप खुद अपनी ज़िंदगी में खुशी ला सकते हैं, चाहे वो छोटे छोटे चीज़ों से ही क्यों ना हो। चाहे कोई चीज़ खाने से आपको खुशी होती है या कहीं घूमने जाने से आपको खुशी होती है, कोई चीज़ करने से आपको खुशी मिलती है, कोई चीज़ पहनने से आपको खुशी मिलती है, तो वो सारी चीज़ें कीजिए, दूसरे को खुश करने के लिए नहीं, खुद को खुश करने के लिए। जैसे ही आपका कोई फेवरेट डिश हो गया, वो आप खाएंगे, आपको अच्छा लगेगा। पर अगर आप ये सोचते रहेंगे कि मैं अकेले कहीं नहीं जा सकती, जा सकता या अकेले नहीं खा सकता, तो आप वेट करते रह जाओगे ज़िंदगी भर कि कोई कोई जाएगा आपके साथ। और अगर कोई नहीं हुआ तो ज़िंदगी भर आप उस चीज़ को सोचते ही रह जाएंगे, पर कर नहीं पाएंगे कभी। तो ये बेवकूफ़ी वाली चीज़ है, ये वेट करते रहना कि कोई होगा आपके साथ जाने के लिए, कोई होगा आपके लिए कर देने के लिए। खुद करने पे जो सेटिस्फैक्शन होती है ना, वो जब आप करोगे तब आपको समझ में आएगा कि जस जैसे ही आप खुद कहीं अकेले ही सही किसी रेस्टोरेंट में चले गए या मूवी देखने चले गए या अकेले शॉपिंग करने चले गए और आपने वो किया जो आपको चाहिए, आपको सच में खुशी होगी, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अकेले घूमना शुरू कीजिए, अकेले कहीं जाना शुरू कीजिए। बहुत लोग कतराते हैं इस चीज़ से, बहुत लोगों को लगता है नहीं अकेले नहीं जा सकते, अकेले नहीं कर सकते, कॉन्फिडेंस की कमी होती है। पर जैसे ही आप एक एक करके ये करना शुरू करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता एक ऐसा समय आएगा जहां आप ये सब करने में कंफर्टेबल हो जाएंगे और आपको मुश्किल नहीं होगी अकेले करने में। तब सेल्फ वर्थ का रियलाइजेशन होगा। खुद के लिए कोई चीज़ अगर आप खरीदेंगे ना, बहुत अच्छा सुकून सा महसूस होगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। ये चीज़ें आप करने की कोशिश कीजिए। पर यहाँ एक बात कहनी ज़रूरी है कि बहुत लोग ऐसे हो जाते हैं जो शॉपाहॉलिक हो जाते हैं depression फाइट करने के वजह से। शॉपाहॉलिक मतलब शॉपिंग को एक अल्कोहलिक जैसा एक आदत बना लेना। अल्कोहलिक जैसे होता है कि अल्कोहल को आदत बना लेता है, वैसे ही शॉपोहॉलिक होता है जो शॉपिंग को आदत बना लेता है। वो चीज़ गलत होती है। किसी भी चीज़ की आदी मत बनिए। बहुत लोग depression में गलत हरकतों के आदी बन जाते हैं, जैसे हो गया शराब पीना या लगातार सिगरेट्स पीना, ड्रग्स करना या फिर शॉपिंग पे शॉपिंग करना, पैसे खर्चा करना। उन्हें लगता है ये सब चीज़ें करने से उन्हें खुशी मिलेगी और वो ज़्यादा से ज़्यादा करने लगते हैं। वहीं पे मुश्किल है। आपको रियलाइज़ करना पड़ेगा कि कहाँ पे आपको लिमिट क्रॉस नहीं करना है, कहाँ हद है, किस तक आप कर सकते हैं और उसके बाद नहीं करना चाहिए। वही आप अच्छे से डिसाइड कीजिए। बजट बनाइए, सही से देखिए कि जितना पैसा है उसमें आपको क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पहले फिल करनी है। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ सारे उतर जाने के बाद आपके पास कितना पैसा रहता है, वो पैसा आप अपने पे खर्चा कर सकते हैं कि नहीं, पहले प्लानिंग कीजिए और फिर आप जाइए अपने एंटरटेनमेंट के लिए, चाहे वो शॉपिंग हो गया, चाहे वो कुछ भी और हो गया, पार्टी हो गए, कोई भी और सारी चीज़ें। तो एक बजट लेके चलिए, इससे प्लानिंग और ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स ये सब बढ़ेंगी, इससे आपकी लाइफ सॉर्टेड आउट होगा and you will stop feeling so dependent on others. आपकी सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगी and you will realise how to handle yourself better. पहली बात ये। दूसरी चीज़ है कि लोग वेट बहुत ज़्यादा, या तो वेट लूज़ करते हैं या वेट गेन करते हैं बिकॉज ऑफ depression. तो एक चीज़ का ख्याल रखना खास ज़रूरी है कि आपका डाइट, हम लोग ये अक्सर नोटिस करते हैं कि किसी इंसान का अचानक से वेट घटने लग जाता है या अचानक से वेट बढ़ने लग जाता है। ये चीज़ हमेशा सिर्फ खाने के वजह से नहीं होता है, राइट right. बहुत लोग सोचते हैं कि weight is directly related to food. No, weight decrease होना या इंक्रीज होना directly related to food intake नहीं होता है। उसके पीछे का कारण होता है स्ट्रेस। तो अचानक से अगर आपकी वेट बढ़ रही है या आपकी वेट ज़रूरत से ज़्यादा घट रही है तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आप कहीं किसी depression में तो नहीं जा रहे हैं, स्ट्रेस में तो नहीं जा रहे हैं। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि हम depression के वजह से ज़्यादा खाने लग जाते हैं, खुद को सुकून महसूस कराने के लिए, खुद को अच्छा फील कराने के लिए हद से ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं, या फिर अनहेल्दी चीज़ें, फास्ट फूड, इस तरीके की चीज़ें खाना ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है हमारे लिए, या फिर हम खाना पीना छोड़ देते हैं बिल्कुल भी।
वो भी एक चीज़ और देखा जाता है depression में। तो चाहे खाना पीना छोड़ दिया जाए या चाहे ज़्यादा खाया जाए, कोई भी ऐसी अगर अबनॉर्मलिटीज़ हो रहा है आपके डाइट में तो उसका कारण depression हो सकता है। नॉट जस्ट फूड, फूड के अलावा अलावा भी वेट का अचानक से बढ़ जाना या घट जाना फूड के अलावा हार्मोन्स पे भी डिपेंड करता है। तो स्ट्रेस इंसान के हार्मोनल बहुत सारे चेंजेस लाते हैं बॉडी में। हार्मोन्स की ऊपर नीचे हो जाने के वजह से हम लोगों के वेट पे भी असर पड़ता है। स्ट्रेस रिलेटेड लाइफस्टाइल डिजीज़ेस कई प्रकार के हो सकते हैं। तो जो चीज़ आपको लग रही है कि सिर्फ मानसिक चीज़ से शुरू हो रही है, आगे जाके शायद ये फिज़िकल प्रॉब्लम में बदल जाए। तो mental problem can be the main reason for many physical problems. जी हाँ, गौर कीजिए मैं क्या बता रही हूँ। mental प्रॉब्लम से शुरुआत होके फिजिकल प्रॉब्लम्स तक बात बढ़ सकती है अगर इस चीज़ को आप पहले ही ट्रीट ना करें तो। जैसे कि डायबिटीज़ जैसे बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स स्ट्रेस की वजह से हो सकती है। डायबिटीज़ होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, हेरिडिटरी प्रॉब्लम्स हो सकती है या फिर कोई भी एक अनट्रीटेड डिजीज़, जो आपने कोई डिजीज़ ट्रीट नहीं किया है वहाँ से, या फिर मेडिसिनल इफ़ेक्ट्स की वजह से आपका डायबिटीज़ हो सकता है, या फिर स्ट्रेस, ये भी एक कारण हो सकता है डायबिटीज़ का। शायद आप हेरिडिटरी प्रॉब्लम से नहीं गुजर रहे हैं या फिर किसी और बीमारी की वजह से आपको डायबिटीज़ नहीं हो रही है, लेकिन ये स्ट्रेस की वजह से हो सकता है। हद से ज़्यादा स्ट्रेस लेने से इंसुलिन लेवल का प्रॉब्लम होता है, हार्मोनल प्रॉब्लम्स होते हैं, ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए। एट द सेम टाइम औरतों में स्ट्रेस के वजह से गायनोकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी हो से होते हैं, जैसे कि पीरियड प्रॉब्लम्स या फिर प्रेगनेंसी रिलेटेड प्रॉब्लम्स। ये सारे प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पे डिपेंडेंट होते हैं। एक बात गौर करने वाली बात यह है कि शादीशुदा कपल्स जो होते हैं उनमें से कई बार ये देखा जाता है कि लड़का लड़की दोनों ही वैसे तो सेहतमंद है, लेकिन फिर भी कंसीव नहीं कर पा रहे, बच्चा नहीं हो रहा है। अगर आप ध्यान दें तो उनमें से सबसे ज़्यादा अहम चीज़ होगी स्ट्रेस रिलेटेड प्रॉब्लम्स। बहुत ज़्यादा कोशिश अगर कोई कर रहा है बच्चा पैदा करने का तो वो खुद ब खुद एक स्ट्रेस की कारण बन जाती है। बार बार कोशिश करने पे भी बच्चा नहीं हो रहा है, ये खुद ब खुद एक स्ट्रेस की रीज़न होती है। और इस तरह आपका बॉडी प्रेगनेंसी हैंडल नहीं कर पाती है, खुद से प्रेग्नेंट नहीं हो पाती है बिकॉज ऑफ स्ट्रेस. हालांकि आप बॉडीली बिल्कुल फिट है, हालांकि आप शायद ट्रीटमेंट्स भी ले रहे हैं, आईवीएफ या कोई भी और ट्रीटमेंट्स, पर फिर भी आप कंसीव नहीं कर पा रहे। इसका मेन रीज़न है स्ट्रेस। बिकॉज आप at the back of the mind इस बात को लेके इतना ज़्यादा स्ट्रेस में आ रहे हैं कि कोई भी ट्रीटमेंट या कोई भी चीज़ आपकी बॉडी पे काम नहीं हो रहा है, असर नहीं कर रहा है। तो सबसे ज़्यादा स्ट्रेस लेना बंद कीजिए। या फिर अगर आप ट्रीटमेंट नहीं भी ले रहे हैं, ऐसे लोग होते हैं जिनके शायद शादी के बहुत वक्त हो चुका है पर बच्चा नहीं हो रहा है, घर से प्रेशर आ रहा है, स्ट्रेस में आ रहे हैं, फैमिली प्रेशर, सोसाइटी प्रेशर, कोई भी ऐसी बात हो सकती है, या फिर खुद से बहुत ज़्यादा चाहते हैं बच्चे पर फिर, फिर भी नहीं हो रहा है। ये सब की वजह से इंसान कई बार depression में चली जाते हैं, स्पेशली औरतें, और फिर वो माँ नहीं बन सकते और ज़्यादा प्रेशर फिर और ज़्यादा बिल्डअप हो जाती है and it's becomes a vicious circle. Main चीज़ आपको, अगर आप किसी के हस्बैंड है या आप किसी औरत के इन लॉज है, तो आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि उन औरतों को इस बात का स्ट्रेस मत दीजिए, प्रेशर मत दीजिए कि जल्द से जल्द बच्चा पैदा करना है, जल्द से जल्द प्रेग्नेंट होना है। इस बात का स्ट्रेस मत दीजिए। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आप न्योता देंगे अगर ऐसा होता है तो, क्योंकि कई बार मर्द जो होते हैं ये समझ नहीं पाते हैं या फिर इन लॉज समझ नहीं पाते हैं कि ऐसी बातें अगर एक औरत को बार बार कहा जाए तो वो औरत कितनी स्ट्रेस में आ सकती है और उस स्ट्रेस की वजह से और ज़्यादा डेट्रीमेंटल हो जाता है। उस स्ट्रेस की वजह से वो चाहकर भी प्रेग्नेंट नहीं हो पाती या फिर उसके हार्मोनल प्रॉब्लम्स हो जाते हैं, पॉलीसिस्टिक ओवरी, पीसीओएस या पीसीओडी जैसे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं या डायबिटीज़ वाले प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेस की वजह से, बिकॉज बॉडी में हार्मोन्स के प्रॉब्लम्स हो जाते हैं इसके वजह से। तो आपको ध्यान में रखना चाहिए कि स्ट्रेस से और भी कई ज़्यादा प्रॉब्लम्स ना हो, इसलिए सबसे पहले तो स्ट्रेस हैंडल कीजिए। स्ट्रेस हैंडल करने का बहुत अच्छा तरीका होता है अच्छी डाइट, बैलेंस डाइट अगर आप करते हैं, फास्ट फूड नहीं, बैलेंस डाइट, सेहतमंद खाना अगर आप खाएंगे तो बॉडी में न्यूट्रिशंस अच्छे से आएंगे, तो आपके हार्मोन्स कंट्रोल में रहेंगे। एक्सरसाइजेज साथ ही साथ करना ज़रूरी है ताकि स्पेशली योगा, ताकि आप mental बैलेंस मेंटेन कर पाएँ। मेडिटेशन हेल्प्स अ लॉट, आप कोशिश कीजिए मेडिटेशन करना, नहीं आता है तो मेडिटेशन करने के तरीके देखिए, वीडियोस देखिए।
शांति महसूस हो इस तरीके के म्यूज़िक सुनिए, मोटिवेशनल वीडियोस देखिए या दोस्तों से बात कीजिए जिससे आप अपने प्रॉब्लम्स का हल निकाल सकें। एक और चीज़ है कि जिस चीज़ से आपको प्रॉब्लम महसूस हो रही है, बार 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 उस चीज़ के बारे में मत सोचिए। अगर आप लगातार उसी टॉपिक पे सोचते चले जाएंगे तो आप उस चीज़ से कभी बाहर नहीं निकाल पाएंगे। तो आपको उस चीज़ से बाहर आने के लिए उस टॉपिक को सोचना बंद करना पड़ेगा। सोते जागते कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली उसी बारे में बात करना या सोचना बंद कीजिए और एक्टिविटीज़ कीजिए ताकि आपका ध्यान बटा रहे। और एक चीज़, एक कहावत मैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट मानती हूँ कि busy hands will keep your mind calm. हाथ अगर बिजी होंगे तो दिमाग शांत रहेगा। मतलब आप अगर फिज़िकल कोई एक्टिविटी कर रहे हैं, कोई घर का काम हो गया या कोई भी बच्चे संभालना हो गया, कुछ भी और हो गया जिससे आप फिज़िकली इन्वॉल्व है, अगर आप कोई क्रिएटिव काम कर रहे हैं, कुछ बना रहे हैं, कुछ पका रहे हैं, कोई भी ऐसी चीज़ें करें ताकि आप उस पर ध्यान दें, फिज़िकली उस पर इन्वॉल्व है, तो आपका माइंड शांत रहेगा। तो आप बार बार वापस नहीं चले जाएंगे आपके स्ट्रेस वाले चीज़ों को सोचने के लिए। कोई हॉबी बिल्ड कीजिए, जिस हॉबी को लेके आप बिज़ी रह सकें उस पर फोकस करें, क्रिएटिविटी पे ध्यान दीजिए। कुछ ना कुछ आप में ज़रूर होगा जो आपकी खासियत है, उस पर फोकस कीजिए। और दूसरी चीज़ ये है कि आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आप depression में कोई हेस्टी डिसीजन ना लें, कोई गलत कदम ना उठाएं। अगर आपको लग रहा है कि आप अनस्टेबल हो रहे हैं, डिप्रेस्ड हो रहे हैं, तो उस वक्त आप कोई फैसले मत लीजिए, उस वक्त आप कोई अहम डिसीजंस मत लीजिए, क्योंकि हर वक्त जल्दी का फैसला गलत होता है। जैसे हम कहते हैं ना, जल्दी का काम शैतान का होता है। जल्दबाजी में, हेस्टी डिसीजंस में हम अक्सर गलतियां करते हैं। तो इमोशनल होके आप ड्रास्टिक स्टेप्स मत लीजिए। एक चीज़ अगर आपको करनी है तो काफ़ी लंबे वक्त तक उस पर सोच विचार कीजिए, कुछ दिनों लगातार सोचिए कि ये करना सही रहेगा कि नहीं, चाहे तो लोगों से डिस्कस कीजिए और फिर वो कीजिए। अधिकतर वक्त हम इमोशनल होके कुछ गलत कदम उठा देते हैं और बाद में हम पछताते हैं। तो depression के हालात पे आप अधिकतर वक्त डिसीशंस, अहम डिसीशंस ना ले तो ही बेहतर होगा। अब इसके साथ ही साथ एक और चीज़ मैं डिस्कस करना चाहती हूँ इसके साथ रिलेटेड, वो है ओसीडी। ओसीडी मतलब ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर।
अब ये चीज़ क्या होता है कि हम देखते हैं कि कई बार लोग घर के साफ़ सफाई कुछ ज़्यादा ही करना कुछ शुरू कर देते हैं, या फिर जिस जगह पे वो लोग होते हैं, चाहे वो ऑफिस में भी क्यों ना हो, वहाँ पे हर चीज़ एक तरीके से, प्रॉपर तरीके से करने की कोशिश करते हैं, जो वो अधिकतर समय वैसे नहीं करते हैं, लेकिन depression के तौर पे ज़्यादा करते हैं। मतलब कुछ ऐसी चीज़ें वो करना शुरू कर देते हैं जो ऑब्सेशन के लेवल पे होते हैं, जो कि अक्सर वो नॉर्मल सिचुएशन में नहीं करते। अधिकतर साफ सफाई या अधिकतर किसी चीज़ को लेके ऑब्सेस्ड हो जाना, एक ही चीज़ को लेके बार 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 सोचना या करना, छोटे छोटे चीज़ों में ज़्यादा ध्यान देना और उन्हें बड़ी प्रॉब्लम्स के तौर पे देखना, ये सब चीज़ों का नाम है ओसीडी, मतलब ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। ऐसे हम देखते हैं कि कोई साफ सुथरा जगह भी हो तो भी इंसान उस जगह को बार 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 क्लीनिंग का क्लीनिंग कर रहे हैं। घर का हो गया या ऑफिस का टेबल हो गया, ऑफिस में जहाँ वो काम कर रहे हैं उस जगह का हो गया, या फिर आ, कहीं पे चार लोग एक साथ बैठ के बातें कर रहे हैं तो कोई एक छोटे से चीज़ को लेके वो परेशान हो जाते हैं जो दूसरे लोगों को अफेक्ट नहीं कर रहा है बट उसे एक इंसान को अफेक्ट कर रही है। बार बार अगर आ, कोई एक चीज़ हरकत होती रहती है तो उसे वो चीज़ परेशान करने लग जाती है। जैसे कि सपोज़ कि आप लोगों के साथ बैठे हुए हैं, कोई इंसान बैठ के बातें करते करते अपना पैर हिला रहा है, लगातार पैर पैर हिला रहा है या चेयर चै कै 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 करके ऐसे ऐसे सामने से आगे पीछे आगे पीछे होता जा रहा है, ये सारी चीज़ें उनको बॉदर कर सकती है। या फिर कोई मक्खी घूम रही है, बहुत देर से मक्खी घूम रही है, मच्छर घूम रहा है, उस चीज़ से वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, हद से ज़्यादा। या फिर कहीं पे थोड़ा सा पानी गिरा है या थोड़ा सा कुछ मेस हो गया है तो वो उस चीज़ को तुरंत साफ़ करने की कोशिश करते हैं, या उस चीज़ को साफ़ ना होने पे बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हो जाते हैं। या फिर अपने घर में साफ़ सुथरा जगह को भी बार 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 क्लीन करने की कोशिश करना, ये सारी जो हरकतें होते हैं ये लक्षण होते हैं ओसीडी के। वैसे तो साफ़ सुथरा रहना एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है जो कि कोई बीमारी नहीं है, हालांकि ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो हर किसी को देखना चाहिए, पर ये चीज़ हद से ज़्यादा हो जाए तो उसमें प्रॉब्लम है। तो आपको समझना चाहिए कि कितना हद है और कितना हद से ज़्यादा है।
अब बात ये है कि हम ये ऐसा क्यों करते हैं। जो लोग मेंटली स्ट्रेस्ड होते हैं, जिनकी लाइफ मेस्ड अप होती है, वो क्योंकि अपने लाइफ को साफ सफाई नहीं कर पा रहे हैं, लाइफ में चीज़ें सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए at the back of their mind वो बाकी चीज़ों को साफ सुथरा करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि खुद का लाइफ कचरा बना पड़ा हुआ है। समझ रहे हैं, उनकी खुद की लाइफ मेस्ड है, इसलिए वो बाकी सारी चीज़ों को मेस से दूर करना चाहते हैं, मेस क्लीन अप करना चाह रहे हैं। वो हर जगह क्लीनिंग करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके दिमाग में कोई ना कोई कचरा भरा हुआ है जो वो क्लीन नहीं कर पा रहे हैं। समझ रहे हैं बात को? उनके लाइफ में कोई ना कोई ऐसी चीज़ें हैं जो बिखरी हुई है, जिन्हें वो संभाल नहीं पा रहे हैं, समेट नहीं पा रहे हैं, इसलिए वो गुस्सा निकल रहा है कहीं और, कुछ और चीज़ को वो समेटने में ज़्यादा वक्त लगा रहे हैं, हद से ज़्यादा। सो, ये बात ध्यान में रखना चाहिए कि कोई अगर आपके सामने ऐसा हरकत कर रहा है जो हद से ज़्यादा अबनॉर्मल है, बहुत ज़्यादा ओसीडी हो चुका है किसी इंसान को, तो आप उस चीज़ पे फोकस ना करें और ये फोकस करने की कोशिश करें कि उस इंसान को क्या चीज़ परेशानी कर रही है। क्या ऐसी कोई परेशानी वाली बात है उस इंसान के लाइफ में जो वो हैंडल नहीं कर पा रहा है, और उस विषय में बात कीजिए, उस विषय में उसको हेल्प करने की कोशिश कीजिए। क्योंकि डायरेक्टली आप ओसीडी टारगेट करेंगे, डायरेक्टली आप कहेंगे कि ये सब क्यों कर रहे हो, तो वो इंसान ऑफेंडेड हो जाएगा या फिर उस इंसान को आप किसी भी तरह से हेल्प नहीं कर सकते हो। उसे हेल्प करना है आपको तो आपको ध्यान में रखना चाहिए कि जो सरफेस में दिख रहा है उसके beyond back of the mind क्या चल रहा है उस पर फोकस कीजिए। देखिए कि उस इंसान के ज़िंदगी में असल प्रॉब्लम कहाँ पे है, फिर आपको समझ में आएगी कि ऐसी हरकतें वो इंसान क्यों कर रहा है। तो आपके आसपास जो लोग हैं उन पे फोकस कीजिए, ऑब्जर्वेशन बढ़ाइए, देखिए कि कौन किस तरह से पेश आ रहा है। अगर थोड़ा सा भी आपको लगे कि कोई इंसान नॉर्मल से बाहर बिहेव कर रहा है तो उसके साथ ख़राब तरीके से पेश मत आइए। उसे बार बार तुम पागल हो, तुम दिमागी तौर पे पैदल हो, डिप्रेस्ड हो, डिप्रेस्ड हो, डिप्रेस्ड हो बोल बोल के उसे और ज़्यादा depression में मत डालिए। उसके साथ अच्छे से पेश आइए, दोस्त बनिए, समझने की कोशिश कीजिए कि वो इंसान चिड़चिड़ा क्यों है। उन्हें बार बार चिड़चिड़ा होने का एहसास मत दिलाइए, पर समझने की कोशिश कीजिए कि किस तरह उनकी चिड़चिड़ापन दूर हो सकती है। उन्हें मदद कीजिए कि वो शेयर करे अपना प्रॉब्लम, वो दिल खोल के बातें आपके सामने रख पाए, इतना आप इजी होइए उनके सामने। स्ट्रिक्टली बिहेव मत कीजिए उनके साथ, प्यार से पेश आइए, समझाने की कोशिश कीजिए और इंशाल्लाह आपके जो मित्र है, आपके जो परिवार वाले हैं, वो depression से बाहर आने में बहुत हद तक उनकी मदद होगी, आप उनको हेल्प कर पाएंगे। और अगर आप खुद हैं depression के शिकार तो ये सब टिप्स जो मैंने दिया है उन्हें फॉलो कीजिए, बिज़ी रखिए अपने आप को और कोशिश करिए खुद के दोस्त बनना। खुद में खुशी ढूंढने की कोशिश कीजिए, ना कि दूसरों में। I am sure कि आप अगर फोकस करेंगे प्रॉब्लम क्या है तो ज़रूर कोई ना कोई सोल्यूशन निकल आएगा। depression को इग्नोर मत कीजिए। किसी भी इंसान को depression है तो उसे टीज़ मत कीजिए, उन्हें हर्टफुल बातें कह के उन्हें और ज़्यादा depression में मत ढकेले, पर एक दूसरे का मदद कीजिए। मेन चीज़ हम नोटिस करते हैं कि depression होने पे हम सिर्फ सोए रहते हैं, बिस्तर से उठने का मन नहीं करता है, लगता है दिन भर सिर्फ लेटे रहे, नींद भी नहीं आती है। हम जितना चाहे सोने की कोशिश कर ले पर नींद नहीं आती है। ये एक विशियस साइकिल होता है, क्योंकि हम दिन भर लेटे रहते हैं, इसलिए हमारी बॉडी इनफ थकान नहीं पाती है, ताकि जो थकान ज़रूरी होती है सोने के लिए वो नहीं होता है, फिज़िकल एक्टिविटीज़ नहीं होती है और इसलिए हम सो नहीं पाते हैं। और बिकॉज हम सो नहीं पाते हैं, हम और ज़्यादा वीक महसूस करते हैं, मेंटली और ज़्यादा स्ट्रेस्ड आउट हो जाते हैं और और ज़्यादा लगता है कि लेटे रहे, बिस्तर से ना उठे। तो depression का एक अहम चीज़ होता है ये कि बिस्तर से निकलने का मन नहीं करता है, लगता है लेटे रहे, पर हमको नींद भी नहीं आती है। तो इस वजह से हम देखते हैं कि जो depression के मेडिसिन्स होते हैं उनमें से ज़्यादातर मेडिसिन्स नींद में हेल्प करने वाले मेडिसिन्स होते हैं, जिन मेडिसिन्स को लेने पे आपको नींद आए। तो depression के मेडिसिन्स में नींद वाली कंपोनेंट क्यों होती है? इसलिए होता है ताकि आपका माइंड रिलैक्स हो जाए, बिकॉज सोने से माइंड रिलैक्स होता है और इंसान फ्रेश फील करता है। इसलिए ज़्यादातर depression वाले मेडिसिन्स स्लीप हेल्प करने के लिए बनते हैं।
तो एक चीज़ में ध्यान रखना ज़रूरी है कि मेडिसिन लिए बगैर आप कैसे सो सकते हैं, मेडिसिन पे डिपेंडेंट ना हो आप, ठीक है, ये चीज़ आपको देखना चाहिए। तो डेली एक्टिविटीज़ में आप किस तरह आपके लाइफस्टाइल में तब्दीली ला सकते हैं ताकि आपको मेडिसिन पे डिपेंड ना करना पड़े, नेचुरली सो सके, नेचुरली नींद पूरी हो और माइंड फ्रेश हो ताकि depression में हेल्प हो। तो इस चीज़ के वजह से आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि आपको फिज़िकल थकान अपने बॉडी को करवाना है, आपको फिज़िकली एक्टिविटीज़ करने पड़ेंगे, ज़्यादातर आपको काम करना पड़ेगा, चलना फिरना पड़ेगा, एक्सरसाइजेस करने पड़ेंगे ताकि आपकी बॉडी थक जाए और फिर आप सो सके। ज़्यादा देर अगर आप बिस्तर पे लेटे रहेंगे दिन भर तो आपको नींद नहीं आएगी क्योंकि आपकी बॉडी थक नहीं रही है। बॉडी को थकाना ज़रूरी है। आपकी माइंड थकी हुई है पर बॉडी नहीं। ये एक अहम रीज़न होता है जिसके वजह से नींद नहीं आती है। यही वो एक कारण होता है जिसके वजह से जो बूढ़े लोग होते हैं, एजड पीपल, उनमें depression होती है। तो शुरुआत में, वीडियो के शुरुआत में जैसे मैंने बात की थी कि एजड पीपल में भी depression बहुत ज़्यादा देखा जाता है। उनका depression का कारण क्या होता है कि उनके लाइफ में अब और कुछ करने को बाकी नहीं है। बोला, बोलने पे तो ये कहा जा सकता है कि वो सिर्फ मौत के इंतज़ार कर रहे होते हैं और उसी में वो डिप्रेस हो जाते हैं क्योंकि उनके लाइफ में अब कुछ है नहीं, बोर हो रहे हैं और सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं कि कब उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए। या फिर उनको टेंशन लगी रहती है कि और भी आगे अगर ज़िंदा रहना होगा तो उनका ख्याल कौन रखेगा, इस बात का टेंशन। ये सब के वजह से एजड लोग depression में आ जाते हैं। अगर आपके घर में कोई बुज़ुर्ग है, उनसे ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताया कीजिए, बातचीत कीजिए, उनके लाइफ के एक्सपीरियंसेस शेयर करना उनके, उन्हें कहिए कि वो शेयर करें, आप उनसे सीख भी पाएंगे, plus at the same time वो बातें करेंगे तो उनका दिमाग भी एक्टिव रहेगा, वो अपने बातों में उलझे रहेंगे और depression उन्हें कम होगा। उनसे थोड़ा थोड़ा एक्टिविटीज़ करवाएं, ज़्यादा कोई हैवी काम नहीं करवाने की बात कर रही हूँ मैं, पर कोई छोटे मोटे चीज़ें करके उन्हें बिज़ी रखे। जैसे कि हो गया उन्हें कुछ हाथ के काम दे दिए बैठ बैठ के करने के लिए, मटर छिड़ना हो गया, आटा घोलना हो गया, या फिर आप उन्हें कोई कढ़ाई का काम दे दे, कोई पेंटिंग, एम्ब्रॉयडरी, कुछ ऐसी चीज़ें, या निटिंग, स्वेटर बुनना, कोई कोई भी ऐसी चीज़ें। या अगर उनके हाथों में जोड़ों का दर्द है या कोई ऐसे बीमारी की वजह से वो ऐसे काम नहीं कर सकते, तो उन्हें कहिए कि अपने लाइफ के एक्सपीरियंसेस के बारे में आपसे बात कीजिए, या लिखे, लाइफ एक्सपीरियंस को लिखे, डायरी लिखे, या रिकॉर्ड कीजिए बातों के ज़रिए। कोई भी ऐसा चीज़ करने पे आप उन्हें बिज़ी रखिए।
ताकि उनका दिमाग शांत रहे और उन्हें ये सब फिजूल की टेंशन ना आए। ये सब एजड लोगों के depression के कारण होते हैं। स्पेशली एजड लोग जो दिन भर लेटे रहते हैं, उन्हें नींद नहीं आती, क्योंकि सेम चीज़, क्योंकि उन्हें दिन दिन रात लेटे रहना पड़ता है, इसलिए वो रात को सो नहीं पाते हैं। और बार बार उन्हें ये लगता है कि उनकी तबीयत और ख़राब हो रही है, क्योंकि उन्हें लैक ऑफ स्लीप की वजह से। तो उन्हें आप इस तरह से एक्टिविटीज़ में उलझा के रखिए। अगर वो खुद नहीं चल सकते तो व्हील चेयर पे ही सही, और अगर खुद चल सकते हैं तो अपने से उन्हें वॉक पे ले जाइए, या घर में ही उन्हें वॉक करने बोलिए, घर में ही दस बार पंद्रह बार चलने फिरने बोलिए, ताकि उनका दिमाग शांत रहे, बॉडी थक जाए और उन्हें नेचुरली नींद आए। ताज़ी हवा में लेकर जाइए, बालकनी में बिठाइए या टेरेस पे बिठाइए या बाहर घूमने ले जाइए। थोड़ा वक्त दीजिए उन्हें, बहुत ज़रूरी है, ताकि उनका MentalHealth सही रहे। और जो लोग एजड नहीं हैं, जो यंगस्टर्स लोग होते हैं, उन्हें भी ज़्यादा बाहर जाना चाहिए, आउटडोर्स, ना कि हर वक्त मोबाइल के साथ घर में बैठे रहना या टीवी के सामने या लैपटॉप खोल के। इंडोर्स में अगर आप ज़्यादा देर रहेंगे, ताज़ी हवा अगर आप नहीं खाएंगे, वॉक्स में नहीं जाएंगे, तो आपके हार्मोनल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। ऑक्सीटोसिन लेवल जो हैप्पीनेस हार्मोन होती है उसमें प्रॉब्लम्स हो सकती है, जिसके वजह से depression होती है। ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। और एक चीज़ ध्यान रखिए, it's all in the mind. आप अपने माइंड को ही ट्रिक कर सकते हैं। आप खुद ही खुद को समझाइए। जब भी आपको लगे कि मुझे बिस्तर से उठने का मन नहीं हो रहा है, हालांकि बहुत काम पड़ा हुआ है पर कुछ भी करने का मन नहीं हो रहा है, ये एक क्लासिक सिंड्रोम है depression का। जब हद से ज़्यादा काम बढ़ जाती है, काम एक के ऊपर एक जमा होता रहता है और हम काम नहीं करते, तो एस्केपिज्म के तौर पे एक ऐसा हालात बन जाता है जहां हम काम से भागने की कोशिश करते हैं और उल्टा depression में आ जाते हैं। ऐसा देखा जाता है कि जिन लोगों के बहुत सारे काम नहीं हो पा रहे हैं, काम अटका पड़ा हुआ है, वो काम कर नहीं पा रहे हैं, इसलिए वो depression में जा रहे हैं, क्योंकि उन्हें दिख रहा है कि सामने काम पड़ी हुई है पर काम हो नहीं रहा है। जैसे कि मान लीजिए एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहे हैं हम कि घर के बहुत सारे काम आपके पड़ा हुआ है, घर बिखरा पड़ा हुआ है, गंदा पड़ा हुआ है, आपका कबर्ड आपका कबर्ड बहुत ज़्यादा मेस होके रखा है, आपने कबर्ड ठीक नहीं किया, कपड़ों को समेट के नहीं रखा है, आप जब भी कबर्ड खोलते हैं तो सारे कपड़े निकल आते हैं, सारे एक दूसरे के ऊपर गिरते रहते हैं और आपको कभी मन नहीं करता है वो कबर्ड को ठीक करना।
और जब भी आप उस कबर्ड को खोलते हैं, आप depression में चले जाते हैं। उस कबर्ड का सोचते ही आपको depression लगता है कि यार मुझे नहीं करना है, एस्केपिज्म। या फिर घर के बहुत सारे काम एक दूसरे के साथ जुड़ के एक सौ एक काम बन चुका है, तब मन नहीं करता एक भी काम करने का, क्योंकि लगता है अरे यार इतना कौन करेगा, मुझे नहीं करना। इससे क्या होता है, काम और बढ़ जाती है, घर और गंदा हो जाता है नेग्लेक्ट करते करते, या बर्तन और ज़्यादा जम जाते हैं, कपड़े और ज़्यादा जम जाते हैं ना धोने की वजह से। इससे क्या होता है, आपका depression कभी ठीक नहीं होगा। आप उस चीज़ को देख देख के और ज़्यादा depression में आ जाएंगे। तो पते की बात ये कह रही हूँ कि जैसे ही आपको ये लगे कि मुझसे नहीं हो रहा है, मैं बिस्तर से उठ नहीं पा रहा हूँ, पा रही हूँ, मैं ये काम अवॉइड करना चाहती हूँ, चाहता हूँ, वो चीज़ मत कीजिए। आप अपने दिमाग को ट्रिक कीजिए। जिस वक्त, जिस भी वक्त आपका दिमाग ये कहे कि थोड़ा और सो लेते हैं, थोड़ी देर बाद करते हैं, आज नहीं कल कर लेते हैं, तभी आप अपने माइंड को ट्रिक कीजिए कि हाँ हाँ अभी आ जाएंगे, वापस से सो जाएंगे, हाँ हाँ थोड़ा आज करके बाकी सारे काम कल करेंगे। ऐसे करके खुद को मोटिवेट कीजिए बिस्तर से उठने के लिए। ट्रस्ट मी ये होता है, ट्रस्ट मी ये काम आएगा। जैसे ही आपको लगे कि पाँच दस मिनट और सो ले, आप खुद को बोलिए अभी थोड़ी देर में वापस आके सो जाएंगे, थोड़ा ये कर लेते हैं फिर आके सो जाएंगे, थोड़ा सा आज करते हैं बाकी का सब कल करेंगे। ये करके आप अपने आप को बिस्तर से निकालिए और फिर उस काम को करना शुरू कर दीजिए। जैसे ही आप करना शुरू कर देंगे, आपके अंदर एक अपने आप एनर्जी आ जाएगी दूसरा चीज़ करने का। फिर आप अपने आप को ट्रिक करके आप दूसरा, तीसरा, चौथा सारे काम कर सकेंगे। जितना जल्दी आप एक के बाद एक, एक के बाद एक निपटा पाएंगे ना, जैसे ही आप एक निपट लेंगे, आपको अंदर से सेल्फ कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, आपको अच्छे से एनर्जी आ जाएगी दूसरा काम करने का। और जितना आप देखोगे कि एक के बाद एक आपका काम बनता जा रहा है, ख़त्म होता जा रहा है, एक के बाद एक बर्तन कम होते जा रहे हैं या कपड़े कम होते जा रहे हैं, उतना ही आपको मोटिवेशन मिलेगा स्वस्थ फील करने का, एनर्जेटिक फील करने का। जैसे ही आप अपना कबर्ड पूरा समेट लेंगे, सारे कपड़ों को बिखर के रख, रहने से बचा लेंगे, सही से रख लेंगे, आपको अचानक से एक एनर्जी फील होगी, अचानक से अच्छा लगने लग जाएगा, खुद को अप्रिशिएट करने लग जाओगे और देखोगे कि ऑटोमेटिकली वो depression चली गई है। ऑटोमेटिकली फिर आपको अब, अब नहीं लग रहा है कि वापस जाके सो जाए, अब नहीं लग रहा है कि यार नहीं करना है मुझे। You can fight it on your own. खुद को खुद समझाओ, खुद को थोड़ा ट्रिक करो और यूं ऐसे depression को काबू में लाओ। ये चीज़ हो सकती है, you can try, try करके देखो, फिर बताना।